आज मैं आपको अपने फार्म विजिट कराता हूँ और अपनी जर्नी के बारे में कुछ शेयर करता हूँ। मैंने ये fish farming या एक्वाकल्चर की जर्नी कैसे और कब स्टार्ट की।
आपको बताएँगे कि ओपन पॉन्ड के फ़ायदे क्या हैं और अगर आपको शुरू करना है तो आप कैसे शुरू कर सकते हैं। सर पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे।
देव जी नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आपका और आपका मेरे छोटे से फार्म पे पीवीआर एक्वाकल्चर फार्म पे स्वागत है। आपका क्वेश्चन बहुत ही सही और उम्दा सवाल है, बायोफ्लॉक और पॉन्ड कल्चर में कंपैरिजन।
हाँ जी।
तो मैं अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करना चाहूँगा अपने किसान भाइयों से। मैंने स्टार्ट किया था आरएस से, लैंड हुआ बायोफ्लॉक पे और फाइनली मैंने सीड बैंक पे जाके टर्मिनेट करा। मैंने भी 20 टैंक्स लगाए हुए हैं बत्तीस हज़ार लीटर कैपेसिटी के और उसमें मैं केवल सीड रियर करता हूँ। मैं फ्राई साइज़ के बच्चे परचेज करता हूँ कैलकाटा से, क्योंकि मेरे यहाँ पे कोई भी कैटफिश की हैचरी नहीं है due to temperature control problem या ड्यू टू एनवायरमेंटल कह सकते हैं। और मैं उनको सौ एक सौ बीस दिन में फिंगर लिंक कन्वर्ट करता हूँ। मैं अपने फार्म पे भी तकरीबन एक लाख कैटफिश का पालन करता हूँ और बाकी अपने लोकल फार्मर्स को सेल कर देता हूँ।
हाँ जी।
आज मैं आपको अपने फार्म विजिट कराता हूँ और अपनी जर्नी के बारे में कुछ शेयर करता हूँ। मैंने ये fish farming या एक्वाकल्चर की जर्नी कैसे और कब स्टार्ट की। मैंने सन 2018 मई में fish farming का प्रोजेक्ट स्टार्ट किया 12 एकड़ के साथ और देखते देखते ढाई साल की जर्नी में अभी मैं तकरीबन 108 एकड़ में अपनी फार्मिंग कर रहा हूँ। उसमें मेरा 50 परसेंट से ज़्यादा प्रोजेक्ट लाइव है और 50 परसेंट प्रोजेक्ट पे मेरा काम चल रहा है। और तकरीबन 42 एकड़ में मेरे एसोसिएट्स, आप मेरे फार्म पे देख रहे होंगे जैसे सामने ये मेरे साथ मेरे कुछ रिटायर्ड दोस्त हैं जो पहले सरकारी विभाग में थे, तो रिटायरमेंट के बाद इन्हें कुछ स्टार्ट करना था। कुछ मेरे साथ दूसरे डिपार्टमेंट के लोग हैं। तो मेरा टारगेट है कि एक यहाँ पे क्लस्टर, एक ग्रुप, एक सोसाइटी क्रिएट करने का एक्वाकल्चर में कि तीन सौ पैंसठ एकड़ में अगले एक डेढ़ साल में प्रोडक्शन पे फोकस कर पाऊं, वो मेरी अपनी हो या मेरे एसोसिएट्स की हो। ये आपने एक लाइव मंडी क्रिएट करने का मेरा विजन है, एक छोटा आंध्रा बनाने का विजन है आंध्रा गाजी डिस्ट्रिक्ट गाजियाबाद में, क्योंकि मेरे पास सबसे नज़दीक सेल मार्केट मेरी दिल्ली एनसीआर है, जहां पे तकरीबन हजार टन की लैंडिंग डेड फिश की है। तो धीरे धीरे मेरे को इन लोगों को जो फिश ईटर्स हैं इनको लाइव फिश पे लेके जाना है। ये बड़े बड़े पॉन्ड आप देख रहे हैं, ये मेरे fish farming आईएमसी के लिए है, तीन तीन एकड़ के। तो मैंने मछली के हिसाब से ही फार्म को डिवाइड किया हुआ है। कैटफिश के लिए छोटे फार्म साइज रखे हैं, आईएमसी के लिए एक एकड़, दो एकड़, तीन एकड़। और रिसेंटली मैं एक पचास एकड़ की एक मैंने एक प्रोजेक्ट और स्टार्ट किया है और वो मैं सिंगल ही एक सिंगल पॉन्ड डेवलप कर रहा हूं उसे पचास एकड़ का कार्प्स के लिए, क्योंकि हमारा देश भी कार्प्स का ही देश है। तकरीबन सतासी परसेंट कार्प्स की ही मोनोपोली है इंडस्ट्री में। कार्प्स में आप आईएमसी और एक्सोटिक कार्प्स, रहू, कतला, मृगल, कॉमन कार्प, ग्रास कार्प और सिल्वर कार्प। ये अलग अलग प्रजाति है मछलियों की। तो आइए हम चलते हुए मैं आपको और कुछ बताता हूँ कि हमने क्या क्या नई नया मैं कुछ ऐड करता रहता हूँ अपने फार्म पे। आप ये देख रहे होंगे, ये मैंने पूरे फार्म पे बर्ड नेट लगवाया हुआ है। इन सारे पॉन्ड्स में मैंने स्मॉल साइज की फिशेज या जिसको सीड कह सकते हैं, फिंगर लिंक और स्टंटेड स्टॉक क्या हुआ है, जिससे कि पक्षी ना खा पाए उन्हें। और ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं लगता, क्योंकि मैंने पूरा इंडिया ट्रैवल करने के बाद जो जो फार्मर्स मिस्टेक्स कर रहे हैं मैंने उसे ओवरकम, उसे कम करने की कोशिश की है कि क्या क्या पद्धति हम उसमें ऐड करें। आप सामने देख पा रहे होंगे मैंने अपने एक वाटर बॉडी में एरिएटर लगाया हुआ है जो कि ऑक्सीजन जनरेट करता है। ऑक्सीजन का उतना इंपॉर्टेंट रोल है fish farming में जितना फीड का या वाटर का है, क्योंकि हमारी फिश की जो हैबिटेट है वो पानी है, तो हमें पानी को ही सबसे ज़्यादा क्लीन और सबसे बेस्ट रखना है। ये आप बराबर में देख रहे होंगे तो ये मैं ये दोनों काम कर रहा है, ये पानी ऐड भी हो रहा है मेरी वाटर बॉडी में और एरेशन का भी काम कर रहा है। जो आपके ब्लू ड्रम्स रखे हुए हैं फार्म पे, ये फर्मेंटेशन के लिए है, क्योंकि अभी सर्दी का मौसम चल रहा है। मैंने नॉर्थ इंडिया गाजियाबाद में हूँ, हमारा टेम्परेचर काफ़ी डाउन आजकल तीन चार डिग्री तक जा रहा है। तो जब सर्दी होती है तो मछलियाँ खाना नहीं खाती, इंटेक नहीं करती, क्योंकि कोल्ड ब्लडेड मछलियाँ हैं। तो हम उन्हें रेगुलरली हर पंद्रह दिन में फर्मेंटेशन करते रहते हैं। फर्मेंटेशन से आप समझिए कि हम नेचुरल खाना अपनी वाटर बॉडी में डेवलप कर रहे हैं, प्लांकटन, चाहे वो फाइटोप्लांकटन हो चाहे जू प्लांकटन हो। मैंने चारों तरफ बाउंड्री पे मेरी लेबर रहती है, आप देख पा रहे होंगे सोलर लाइट से लगवाई हुई है। उनका पर्पस ये है कि मेरी लेबर भी मोटिवेट रहे, फार्म की सिक्योरिटी भी रहे और आ, मेरा इंफ्रा कॉस्ट भी मिनिमम रहे। तो मैंने पूरे फार्म पे ये तकरीबन यहाँ पे अभी मान के चलिए आप 100 एकड़ लैंड है, जिसमें 58 एकड़ मेरी लैंड है और सारी लैंड मैंने लीज पे ली हुई है, और 42 एकड़ मेरे सबऑर्डिनेट्स की या मेरे एसोसिएट्स की है। तो जो सब अपनी अपनी अलग अलग फार्मिंग कर रहे हैं, मैं उनके लिए एज ए कंसल्टेंट काम कर रहा हूँ। वो अपनी कल्चर, अपनी उनकी लेबर है, उन्होंने अपना रेजिडेंस बनाया हुआ है, अपनी लेबर के लिए फीडिंग रूम बनाया हुआ है, शेल्टर बनाया हुआ है। और यहाँ पे पूरी इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन हमने एग्रीकल्चर कनेक्शन सारे इंस्टॉल करवाए हुए हैं, जिससे कि सारा मेरा वाटर इनफ्लो रहता है। और पानी का सोर्स मेरे पास केवल बोरवेल है, मेरे पास कोई यहाँ पे आसपास कोई कैनल का कोई सोर्स नहीं है, मैं बोरवेल वाटर यूज करता हूँ। और सर्दी में ऐड करने से क्या रहता है कि बोरवेल का टेम्परेचर भी ज़्यादा रहता है, तो मेरा टेम्परेचर भी मेंटेन रहता है। आइए अब आगे आपको कुछ दिखाता हूँ। अभी मैंने इस साल तकरीबन 100 टन का प्रोडक्शन किया है। कैटफिश भी करता हूँ मैं एक दूसरे फार्म पे अपने छह एकड़ में, और बाकी सब आईएमसी करता हूँ, रहू कतला मृगल।
तो इस साल मेरा मेरी सेकंड क्रॉप हार्वेस्ट कर दी है मैंने, कैटफिश की कंप्लीट हो गई है, अब आईएमसी हार्वेस्ट कर रहा हूँ और आने वाले नेक्स्ट ईयर का मेरा टारगेट है तकरीबन साढ़े चार सौ टन प्रोडक्शन का, सारी क्युमुलेटिव अपनी लैंड से, और जो बाकी मेरे साथी कर रहे हैं और उस पैरेलली उसको बढ़ाने का भी टारगेट है कि बिजनेस को स्केलेबल करूंगा तभी ये प्रॉफिट वेंचर रहेगा। देख पा रहे होंगे ये दो पोल के बीच में मैंने एक रस्सी बांधी हुई है, इस पोंड में भी और इस वाले सामने वाले पोंड में भी, आप यहाँ पे भी देख पा रहे होंगे। और ये बीच बीच में हम मैंने पोल्स लगाए हुए हैं अपनी वाटर बॉडी में। इनका पर्पस है बैक फीडिंग का। ये कॉन्सेप्ट मैंने काफ़ी कोलकाता में और आंध्रा में देखा। जो भी मैं फीडिंग कराता हूँ अपनी मछलियों को, मैं फॉर्मुलेटेड फीड, कंपनी फीड ही खिलाता हूँ और यहाँ पे सारे फार्म पे मैं आईएमसी कल्चर करता हूँ। तो 80% तो मैं उनको बैक फीडिंग का आ, अपना कॉमर्शलाइज फीड खिलाता हूँ और 20% मैं उनको बैक फीडिंग कराता हूँ। बैक फीडिंग में सिंपली एमओसी, राइस पॉलिश, कुछ मिनरल मिक्सचर्स, सोयाबीन का पाउडर, ये सब मैं 20% जो मछलियों को खाना देता हूँ उसकी बॉडी वेट के हिसाब से इनको इन बैग्स में मैं हैंग कर देता हूँ पानी के अंदर और ये हर अल्टरनेट डे में रिपीट करता रहता हूँ। इससे दो मेन बेनिफिट होते हैं। एक तो मछलियों के लिए स्नैक्स का भी काम करता है कि आपने अपनी वाटर बॉडी में 24 आवर्स खाना अवेलेबल रख दिया और जो लीकेज होता है उससे फर्मेंटेशन में भी हेल्प मिलती है। और इसमें बहुत ज़्यादा एक्टिविटी नहीं है, जो भी आपके पॉन्ड की विड्थ है उस विड्थ के बराबर आपको सिंपल एक रस्सी बांध देनी है और बीच में बैग्स, बैग्स आप वो आलू वाले भी ले सकते हैं और जो आपके फार्म पे बैग फीडिंग रहती है उनमें सिंपल होल्स करके भी आप उन्हें हैंग कर सकते हैं। तो इससे आपकी कॉस्ट पे भी इम्पैक्ट होता है और फिश को भी 24 आवर्स खाना अवेलेबल रहता है। इसी के लिए बड़े पॉन्ड इसलिए अच्छे रहते हैं क्योंकि उसको बड़ा स्पेस चाहिए ग्रोथ के लिए, उसकी बायोलॉजी, उसकी करैक्टरिस्टिक्स ऐसी है। हमारे फार्मर्स क्या करते हैं, वो इस एक्वाकल्चर या fish farming को फार्मिंग ही समझ रहे हैं। ये उनका सबसे बड़ा मिथ है या सबसे बड़ा भ्रम है। आप इसे एज ए इंडस्ट्री सोचिए और इंडस्ट्री के लिए आपको एक स्केलेबल काम करना पड़ेगा, तभी आपको सक्सेस मिलेगी। ये मैंने अपने ढाई पौने तीन साल के aquaculture career में ये मैंने रियलाइज़ करा कि आप इसे अगर छोटे स्केल पे कर रहे हैं तो या तो आप एक बहुत ही नॉर्मल फार्मर हैं, आपके पास एक एकड़ दो एकड़ लैंड है तो आप नॉर्मल फार्मिंग ही कर रहे हैं। जैसे मेरे यहाँ पे तो सबसे ज़्यादा शुगर केन, वीट और राइस होता है, तो अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग लोकेशंस पे अलग अलग क्रॉप्स होती हैं। तो या, या तो आप एक एकड़ से आप खुद किसान हैं तो कीजिए, अदरवाइज आप as a beginner, as a entrepreneur, as a industrialist, as a businessman सोच रहे हैं तो मिनिमम आप पाँच से छः दस एकड़ आप इसे सोचिए। आप, मैं अपना एग्जांपल बताता हूँ, मैंने बारह एकड़ से स्टार्ट की और ढाई साल के शॉर्ट स्पैन टाइम में, क्योंकि मेरे को विजन क्लियर है, मेरे को प्रोडक्शन क्लियर है और मेरे को पता है ये इंडस्ट्री कितनी स्केलेबल है।
और जैसे जैसे हम इसे स्केलेबल करेंगे तभी हम कहीं ना कहीं आत्मनिर्भर भारत में भी कंट्रीब्यूट करेंगे। आप एम्प्लॉयमेंट जनरेट करोगे अपने क्षेत्र में, आप लेबर हायर करोगे। पूरी इंडस्ट्री में तकरीबन आपके 14 मिलियन लोग एक्वाकल्चर इंडस्ट्री में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जॉब में है, चाहे वो फीड फैक्ट्री से रिलेटेड हो, सीड फैक्ट्री से रिलेटेड हो, चाहे वो मेडिसिन से रिलेटेड हो, चाहे वो आपके सेल से रिलेटेड हो। पूरी एक लाख करोड़ की इंडस्ट्री है ये। तो अब आप ये, आप इससे सोच लीजिए कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी इस इंडस्ट्री को अगले पाँच साल में ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ देने का प्रॉमिस किया है और अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट लेवल से प्रोजेक्ट भी सबमिट हो रहे हैं। कोरोना काल में भी ये इंडस्ट्री ग्रो कर रही है, क्योंकि मेन रीजन है गैप एनालिसिस। डिमांड और सप्लाई का बहुत बड़ा गैप है, जो हमारा अभी एज ऑफ नाउ डिमांड है वो ट्वेंटी मिलियन मैट्रिक टन की है और हमारा प्रोडक्शन तकरीबन साढ़े तेरह मिलियन मैट्रिक टन है। जिस स्पीड से मैराइन फिशेस को कैच कर रहे हैं, समुद्री मछली को, वो भी अगले दस साल में तकरीबन तेरह चौदह परसेंट डिप हो जाएगी। तो हमारे पास स्कोप इतना बड़ा है, हमारी विंडो इतनी बड़ी है कि हमें कोई कंपटीशन की प्रॉब्लम नहीं है। मेरे को काफ़ी लोग कहते हैं कि आप अपने साथ और बाकी लोगों को जोड़ रहे हैं, उन्हें एक अच्छा आप आगे लेके जा रहे हैं, तो ये क्या आपके लिए कंपटीशन क्रिएट नहीं करेंगे? ये बिल्कुल कोई कंपटीशन क्रिएट नहीं करेंगे। सब अपना इंडिविजुअल अपना अपना प्रोडक्ट सेल करेंगे, क्योंकि मार्केट की आपका साइज इतना बड़ा है। और जब आप एक, एक लोकेशन पे एक वॉल्यूम में मछलियां पैदा करोगे तो कहीं ना कहीं आप है ना एक नॉर्मल फार्मर से प्रोफेशनल फार्मर बन जाओगे और सेल प्राइस आपके हाथ में रहेगा। तो ये मेरी हर फार्मर से रिक्वेस्ट है, कोई छोटा फार्मर हो, मिडिल फार्मर हो, बिग फार्मर हो, कि आप जहां पे कर रहे हैं ना, कोशिश कीजिए कि आप एक क्लस्टर डेवलप करें, एक सोसाइटी बनाएं, जैसे कि अमूल ने बनाई। अभी आप देखिए ना वो कितना बड़ा वेंचर बन चुका है एक सोसाइटी के रूप में कि ऑल ओवर इंडिया उसकी सप्लाई है। तो उसी विजन को रखते हुए आप काम कीजिए कि जिस लोकेशन पे आपने फार्मिंग स्टार्ट की तो मिनिमम आप कम से कम दस से बीस बंदे नए अपने साथ जोड़ें, उन्हें भी प्रोडक्शन कराएं। प्रोडक्शन करने से अगर आपका प्रोडक्शन स्केलेबल हो रहा है तो आपके बहुत ज़्यादा फायदे होने वाले हैं। सबसे पहला फायदा क्या होगा, आपके पास इनफ टाइम है, क्योंकि ये वाला बिजनेस आपकी मॉनिटरिंग ज़्यादा मांगता है रेदर देन फिजिकल प्रेजेंस आपकी हो। आप वहां पे उपस्थित हो ना हो, लेकिन आपकी मॉनिटरिंग होनी चाहिए, आपकी क्या सैम्पलिंग चल रही है, क्या फिश साइज हो रही है, कब आप सेल करेंगे, कितना खाना आपका स्टॉक है, कब आप सीड परचेज करने वाले हैं। अगर आपके पास टाइम रहेगा तो आप सोसाइटी को दे पाएंगे, तो आप कहीं ना कहीं सोसाइटी का भी अपलिफ्टमेंट कर रहे हैं। जब आपके पास सेल होगी, अच्छा प्रॉफिट मार्जिन होगा, ये पूरा बिजनेस आपका ऑपरेशनल कॉस्ट सेंट्रिक है और इसमें तकरीबन चालीस प्रतिशत का आपका एक साल में ऑपरेशनल कॉस्ट पर मुनाफा है। अगर आपके पास पैसे आएंगे तो आपका कहीं ना कहीं लाइवलीहुड इंपैक्ट करेगा, कहीं ना कहीं आपका अपलिफ्टमेंट होगा सोसाइटी में। आप फार्मर्स को एजुकेट कर रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी भी निभा रहे हैं। तो आप एक एक्वाकल्चर कर रहे हैं तो आप वाटर बॉडी में पानी भर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप ग्लोबल वार्मिंग को भी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं रोकने में। तो एक fish farming से इतने सारे फायदे हैं। तो मेरी सबसे रिक्वेस्ट है सारे किसान भाइयों से या कोई बिगनर से, फार्मिंग को सबसे पहले आप ये देखें कि आप किस लेवल पे देख रहे हैं, क्या सोच रहे हैं उसके बारे में, तभी करें, अन्यथा आप फेल हो जाएंगे। क्योंकि इसमें फेल का होने का कारण आपकी नेग्लिजेंस है, फिश की कोई नेग्लिजेंस नहीं है कि आप फेल हो। आप ये देखिए, मैंने बहुत ही सिंपल एक बोट बनवाई हुई है अपने फार्म पे, जब मेरी लेबर है उस पर बैठती है और जितने बैग्स लगे हुए हैं उन सब में फीडिंग डाल के आ जाती है। क्योंकि गर्मियों में तो प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन सर्दियों में आपको अल्टरनेट डे पानी में उतरना लेबर के लिए भी बड़ा हर्डल है। तो किसान भाई अपनी लेबर को भी है ना, आप ऐसा समझ लीजिए जैसे हम अपने न्यूली बोर्न बेबी, जैसे छोटा बेबी को पालते हैं, ऐसे हमें मछलियाँ पालनी है और उन मछलियों की देखरेख हमारी लेबर करती है। तो हमें लेबर का भी उतना ही ध्यान रखना है कि भाई उसका भी कंफर्ट जोन क्रिएट रहे और उसकी एनर्जी मेंटेन रहे आपके फार्म पे काम करने के लिए। मैं ये भी बताना चाहूँगा कि जो मेरे किसान भाई फेल हो रहे हैं या न्यू बिगनर्स फेल हो रहे हैं, उसके मैं आपको चार पांच पॉइंट बताना चाहूँगा क्यों फेल होते हैं। सबसे पहला पॉइंट है, उन्हें अपने प्रोडक्ट की नॉलेज नहीं है कि वो कौन सा प्रोडक्ट करना चाहते हैं। दूसरा मेन पॉइंट है, उन्हें अपने क्लाइमेट कंडीशन के बारे में नहीं पता, क्योंकि जो मछलियां हैं वो उनका एक फिक्स ड्यूरेशन है ग्रोथ का, उनका एक फिक्स ड्यूरेशन है ब्रीडिंग का, फिक्स ड्यूरेशन है मार्केट में ज़्यादा सेल प्राइस का। तो आपको अपने प्रोडक्ट पता होना चाहिए, अपनी एनवायरमेंटल कंडीशन पता होनी चाहिए कि जो कोस्टल स्टेट्स हैं या हम ये कह सकते हैं जो 8000 किलोमीटर लंबी कोस्टल लाइन है, उनके लिए हमेशा मॉडरेट टेम्परेचर क्लाइमेट कंडीशन है। मछली के लिए 22-23 से 35-36 डिग्री टेम्परेचर बेस्ट है ग्रोथ के लिए। जहाँ मैं फार्मिंग करता हूँ वहाँ पे एक्सट्रीम हॉट भी होती है और एक्सट्रीम कोल्ड भी होती है। तो हमें सबसे पहले अपने वातावरण को भी अध्ययन करना पड़ेगा, तभी हम मछली का चयन करें, हम कौन सी मछली पालेंगे। जोन सी मछली पाल रहे हैं हमें उसकी लाइफ साइकिल पता होनी चाहिए, क्या लाइफ साइकिल है उसकी, वो कितने दिन में बड़ी होगी, कहाँ से उसका सीड मिलेगा, क्या खाएगी वो। तीसरा, हमें अपना फंड मैनेजमेंट क्लियर होना चाहिए। ऐसा बिल्कुल नहीं होता, ये लोग बाग सोचते हैं कि मैंने मछली लाया, परचेज की, स्टॉक कर दी, वो ऑटोमेटिक बड़ी हो जाएगी। ये सब लोग बाग जो भ्रम में जी रहे हैं यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो मछली, ये तो इतिहास गवाह है, जब तक नहीं खाओगे जब तक कैसे बड़े होगे। और फीडिंग कॉस्ट ही मेन कॉस्ट है हमारे एक्वाकल्चर में। तीसरी, आपको अपना फंड मैनेजमेंट बहुत अच्छा करना पड़ेगा। चौथा हमारा मेन बात अपने एक्वाकल्चर में क्या है कि आपको नॉलेज एक्सप्लोर करनी पड़ेगी। जब तक आप नॉलेज एक्सप्लोर नहीं करोगे तो आप एक्वाकल्चर में ग्रोथ नहीं कर सकते। आप बहुत छोटे लेवल से कर लोगे तो भी आप फेल हो जाओगे, क्योंकि जितना छोटा प्रोजेक्ट रहता है उतनी आपकी ऑपरेशनल कॉस्ट बहुत ज़्यादा रहती है। जैसे जैसे आप प्रोजेक्ट बढ़ाते रहते हो तो आपकी ऑपरेशनल कॉस्ट मिनिमम होती रहती है। तो ये सारी बातें हमें बड़ी ध्यान रखनी चाहिए किसी भी किसान को कि मैं क्या प्रोडक्ट कर रहा हूँ, क्या मेरी एनवायरमेंटल कंडीशन है, किस लेवल का प्रोजेक्ट कर रहा हूँ, क्या मेरा फंड फ्लो है। अगर ये सारे कहीं पे भी कुछ भी मिस होता है तो आपका प्रोजेक्ट पूरा कोलैप्स हो जाता है और बाद में ये हमारी इंडियन इंडियन मेंटेलिटी या हम ये कह सकते हैं मैन मेंटेलिटी है, हम कभी भी अपनी गलती एक्सेप्ट नहीं करते हैं। हम हमेशा सारी गलती निकाल देते हैं, मछली बड़ी नहीं हुई है, मछली बिजनेस बेकार है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट भी है और ये सारे फार्मर से या जो भी भाई लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप सबसे पहले इन सब का अध्ययन करें, क्योंकि अगर आप फेल होते हैं तो कहीं ना कहीं आपको देख के 10-15 बंदे और फेल हो जाते हैं, वो डिमोटिवेट हो जाते हैं, चाहे वो मोटिवेट हुए हो कि हम ये काम करेंगे। आप सबसे पहले इसके लिए आप मेरे कहने से एक थंब रूल अपना लीजिए, जो भी आप प्रोजेक्ट कॉस्टिंग मान रहे हैं कि हम ये प्रोजेक्ट कॉस्ट अपने प्रोजेक्ट पे लगाएंगे, उसका एक परसेंट आप अपनी नॉलेज पे एक्सपेंस कीजिए। आप एक्सटेंसिव ट्रैवलिंग कीजिए, एक्सपीरियंस फार्मर से मिलिए, उसके फेलियर रीजन जानिए, तब अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट कीजिए। तो मैं आपसे सुनिश्चित करता हूं हंड्रेड परसेंट कि आप फेल नहीं होंगे और आप बहुत अच्छा प्रॉफिटेबल वेंचर अपना एक प्रोजेक्ट एक छोटे ड्यूरेशन में बना पाएंगे।